नमस्कार, मैं हूँ Pankaj Mathpal और आज इस video में मैं दूँगा आपके कुछ प्रश्नों के उत्तर। तो लेते हैं एक एक करके कुछ सवाल और पहला सवाल जो मैं ले रहा हूँ ये पूछा है वनीता पवार ने, जो कि मुंबई की रहने वाली हैं। और वनीता जी mutual funds में इन्वेस्ट कर रही हैं कुछ समय से। और वनीता जी, आपने बताया है कि आपका गोल है टू करोड़ से 2.5 करोड़ तक का 15 इयर्स में, और आपने कहा है कि जो आपने investment किया है उसकी वैल्यू अभी है twelve lakh three thousand rupees और एस आई पी आप कर रही हैं thirty two thousand per month की, और आपने ये भी कहा है कि टेन परसेंट से आप स्टेप अप भी करेंगी। तो पहले देखते हैं कि अगर आप इस तरह से इन्वेस्ट करती रहती हैं तो कितना पैसा बनेगा फिफ्टीन ईयर्स में। और देखिए, यदि कैलकुलेट करते हैं ट्वेल्व परसेंट के सी ए जी आर पर मैं कैलकुलेट कर रहा हूँ तो फिफ्टीन ईयर्स में two crore seventy one lakh fifty two thousand इतना पैसा बन सकता है। तो जो आपका टारगेट है टू से टू पॉइंट फाइव करोड़ का, वो तो अचीव होता हुआ दिखाई दे रहा है और हम उम्मीद कर सकते हैं कि रिटर्न्स बारह परसेंट नहीं उससे भी बेहतर होंगे लॉन्ग टर्म में। और आपने फंड्स भी अच्छे चुने हुए हैं। आ, लेकिन अगर अगर हम बात करें इन्फ्लेशन की कि यदि सिक्स परसेंट का इन्फ्लेशन हो तो फिफ्टीन इयर्स के बाद इस पैसे की वैल्यू कितनी होगी, तो ये लगभग मतलब जो टू करोड़ सेवेंटी वन लाख इकट्ठा हो रहे हैं उसकी वैल्यू वन करोड़ थर्टीन लाख के आसपास होगी। तो इसके लिए एक बात आ, समझना इंपॉर्टेंट है कि आ, आपका जो गोल है वो बड़ा होना चाहिए और समय के साथ टेन परसेंट से तो आपने कहा ही है कि आप स्टेप अप करेंगे, लेकिन मुमकिन हो तो जब भी आपके पास में और भी सरप्लस Money हो तब आप इन्वेस्ट करते रहें। अब बात करते हैं schemes की। तो schemes आपके पोर्टफोलियो में सभी अच्छी हैं और आपका ज़्यादा एलोकेशन लार्ज कैप में है। हालांकि ये अच्छा है, लार्ज कैप फंड्स में स्टेबिलिटी रहती है, लेकिन आपका क्योंकि नज़रिया 15 इयर्स का है तो मेरी राय यह है कि आपको मिड कैप में थोड़ा सा एक्सपोजर बढ़ाना चाहिए। और ऐसे में Nippon India large cap fund में आप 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 four thousand rupees per month की एस I P कर रही हैं, तो आप चाहें तो इसे आप स्विच कर सकती हैं निप्पॉन इंडिया विजन फंड में। निप्पॉन इंडिया विजन फंड जो है ये बेसिकली एक large and mid cap fund है, तो इसके ज़रिए आपको थोड़ा मिड कैप का एक्सपोजर मिलेगा। और या फिर आप इसके बजाय निपॉन इंडिया ग्रोथ फंड ही कंसिडर कर सकती हैं। तो मिड कैप में थोड़ा सा एक्सपोजर बढ़ाने की मैं आपको सलाह दूंगा। बाकी आपका पोर्टफोलियो अच्छा है और आप इसमें इन्वेस्ट करते रहिए। All the best to you. बढ़ते हैं आगे और लेते हैं अगला सवाल जो पूछा है प्रशांत ने। प्रशांत, आपने ये सवाल पूछा है Mirae Asset Nifty mid small cap 400 momentum quality 100 ETF के video पर, और आपने पूछा है कि which will give higher return, मतलब कंपेयर कर रहे हैं active small and mid cap fund और आ, ये फंड यानी कि Mirae Asset Nifty mid small cap 400 momentum quality 100 ETF। तो पहली तो बात यह है कि एक्टिव कैटेगरी में आ, कोई small and mid cap fund नहीं है, या तो लार्ज एंड मिड कैप है, मिड कैप है, स्मॉल कैप है, तो कोई ऐसी कैटेगरी नहीं है यानी कि small and mid cap as of now. दूसरी बात यह है कि हम जब कभी कंपेयर करते हैं, यदि आप बात करें कि इस ईटीएफ को हम कंपेयर करें दूसरे फंड के साथ में, तो किसी भी कैटेगरी में सभी फंड्स का रिटर्न एक जैसा नहीं होता। तो ये कहना शायद मतलब मेरे लिए सही नहीं होगा कि मैं कहूँ कि कौन सा इनमें से बेटर रिटर्न दे सकता है, क्योंकि अगर आप एक मिड कैप कैटेगरी की बात करें या स्मॉल कैप की भी बात करें तो वहाँ पर हो सकता है कि किसी फंड का रिटर्न इससे बेहतर हो, किसी का इससे कम हो। बात यह है कि दोनों अलग अलग चीज़ें हैं और जब हम बात करते हैं पैसिव फंड की, और पैसिव फंड में ये जो फंड है ये एक बेसिकली फैक्टर इन्वेस्टिंग पर बेस्ड फंड है जिसमें क्वालिटी और मोमेंटम दो फैक्टर्स को कंसिडर किया गया है। तो एक इन्वेस्टर के पोर्टफोलियो में एक्टिव फंड और पैसिव फंड दोनों के लिए जगह है। दूसरी बात यह है क्योंकि ये मोमेंटम और क्वालिटी दो फैक्टर के बेनिफिट्स यहाँ पर यानी कि फंड में ये देखे जा सकते हैं। तो ऐसे में जब हम मोमेंटम देख रहे हैं मार्केट में, उस वक्त पर इस तरह के फंड से बेटर रिटर्न्स की उम्मीद की जा सकती है। और यदि आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट कर रहे हैं तो मैं कहूँगा कि आपको एक एक्टिव फंड भी अपने पोर्टफोलियो में शामिल करना चाहिए और उसके साथ में आप इस तरह का इस तरह का एक पैसिव फंड भी अपने पोर्टफोलियो में शामिल कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये या वो नहीं, बल्कि दोनों ही आपके पोर्टफोलियो में रह सकते हैं। अगला सवाल जो मैं ले रहा हूँ ये पूछा है शेख महबूब ने, और महबूब जी आपने पूछा है कि 10 साल के लिए यदि पाँच सौ रुपये की एसआईपी करनी हो तो कहाँ करें। तो ऐसे में आप एक large and mid cap fund में कर सकते हैं, ICICI Prudential large and mid cap fund, इसमें आप एसआईपी शुरू करें। और मेरी सलाह आपको यह है कि आप आ, साल दर साल एसआईपी अमाउंट को बढ़ाते रहें, सिर्फ पाँच सौ रुपये पर रुक ना जाएं। आप शुरुआत पाँच सौ से कर सकते हैं, लेकिन समय के साथ अमाउंट को बढ़ाइए ताकि आप थोड़ी बड़ी राशि इकट्ठा कर पाएंगे। अगला सवाल जो मैं ले रहा हूँ, ये पूछा है धर्मपाल जी ने, और धर्मपाल जी का सवाल इनकम टैक्स से संबंधित है। तो सवाल ये है, धर्मपाल जी आपने कहा है कि आपकी एक प्रॉपर्टी है जो कि आपके और आपके वाइफ के नाम से जॉइंट प्रॉपर्टी है और ये आपने रेंट पर दी हुई है और जो रेंट आता है वो आपके वो आपके अकाउंट में आता है। तो आप जानना चाहते हैं कि क्या वो पूरा रेंट आपको अपनी इनकम में ऐड करना चाहिए या फिर दोनों की इनकम में ऐड होगा। देखिए, प्रॉपर्टी में दोनों का नाम है और रेंट आपके अकाउंट में आ रहा है। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट ये है समझना कि ये जो प्रॉपर्टी बाय की गई थी इसके लिए पैसा किसने दिया था। अगर ये सिर्फ आपके पैसे से प्रॉपर्टी बाय की गई है तो इनकम टैक्स के लिए ये आपका असेट है। इसके ऊपर इससे जो भी आमदनी होती है, इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी, यानी कि किराए के रूप में जो आमदनी हो रही है, या फिर आप इसको बेचेंगे और उस पर कैपिटल गेन्स होंगे, उन सब पर टैक्स देने की जिम्मेदारी आपकी है। और यदि इस प्रॉपर्टी को बाय करने के लिए आपने और आपके वाइफ दोनों ने पैसे कंट्रीब्यूट किए हैं तो ऐसे में यहाँ पर दोनों की इनकम होगी और ये दोनों की प्रॉपर्टी है इनकम टैक्स के लिए। तो अब आपको बस ये देखना है कि जैसा मैंने कहा कि सिर्फ नाम की वाइफ का है और पैसा पूरा आपने दिया है, तो ये फिर जो इनकम हो रही है वो आपकी हो रही है और आप अपनी इनकम में इसको ऐड कीजिए, उस हिसाब से टैक्स कैलकुलेट कीजिए। और यदि जैसा मैंने कहा कि आपकी वाइफ ने भी कंट्रीब्यूट किया है, तब फिर आप इसे डिवाइड करके दोनों की इनकम में ऐड कर सकते हैं। और अगला सवाल जो मैं ले रहा हूँ, ये पूछा है हेमू नारुल ने। और हेमू जी, पहले तो आपने मेरे काम की तारीफ़ की है तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और आपकी एज है ट्वेंटी फाइव ईयर्स और आपका पोर्टफोलियो आपने शेयर किया है तो मैं पढ़ देता हूँ। Nippon India multi cap fund में three thousand rupees per month की एस I P है। H D F C mid cap opportunities fund में three thousand rupees, I C I C Prudential small cap में three thousand, I C I C Prudential India opportunities fund में आपने एस I P की हुई है। और Motilal Oswal micro cap index fund में भी one thousand five hundred per month की एस I P कर रहे हैं। तो पांच फंड्स हैं आपके पास में, मल्टी कैप है, मिड कैप है, स्मॉल कैप है, माइक्रो कैप भी है और साथ में इंडिया अपॉर्चुनिटी फंड है जो कि एक स्पेशल सिचुएशन फंड है।
तो फंड की चॉइस आपकी अच्छी है, कैटेगरीज भी अच्छी हैं और फंड्स भी अच्छे हैं, लंबे समय के लिए निवेश कर रहे हैं तो फिर बिल्कुल आप इन फंड्स में अपनी एसआईपी कंटिन्यू कीजिए। सवाल है आपका आ, कि I want to start seven thousand five hundred rupees new fund in Parag Parikh flexi cap fund. Means आप पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड में सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ की एसआईपी शुरू करना चाहते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, फंड अच्छा है और इसका जो मेजर एलोकेशन है वो लार्ज कैप में है और थोड़ा एलोकेशन इसका इंटरनेशनल इक्विटीज़ में भी है। फंड की परफॉर्मेंस कंसिस्टेंट रही है। तो आपके पास वैसे भी कोई लार्ज कैप फंड नहीं है, मल्टी कैप के जरिए ही आपका एलोकेशन थोड़ा लार्ज कैप में है, तो बिल्कुल आप बेशक इस फंड को अपने पोर्टफोलियो में शामिल कर सकते हैं। और दूसरा सवाल आपका है कि any change in my fund list, तो आ, मैंने शुरुआत में कहा कि फंड्स की चॉइस आपकी अच्छी है, आ, लेकिन आपके पास ऑलरेडी पाँच फंड्स हैं और छठा अब आप ऐड कर रहे हैं। इसके बाद में आप और नया फंड ऐड ना करें। जब भी आपको पैसे बढ़ाने हो, अमाउंट बढ़ाना हो, तो इन्हीं फंड्स में आप अमाउंट को बढ़ाते रहें। All the best to you. और अगला सवाल जो मैं ले रहा हूँ, ये पूछा है पार्था सारथी पात्रा ने। और पार्था जी, आपने सवाल पूछा है Motilal Oswal Nifty defence index fund को लेकर, और आपने कहा है कि आप already H D F C defence fund में वन थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ की एस I P कर रहे हैं, तो क्या यहाँ पर ओवरलैपिंग होगी? तो बिल्कुल होगी, क्योंकि यदि आप डिफेंस फंड में ऑलरेडी इन्वेस्ट कर रहे हैं तो ऑलमोस्ट वही स्टॉक्स आपके इंडेक्स में भी होंगे। सिर्फ फ़र्क यह है इंडेक्स फंड में और एक एक्टिव फंड में कि जो स्टॉक्स हैं आ, उनका वेट अलग हो सकता है और थोड़े बहुत स्टॉक्स अलग भी हो सकते हैं, लेकिन क्योंकि ये थीमेटिक इंडेक्स है तो यहाँ पर बहुत चांसेस हैं कि अधिकतर स्टॉक्स जो हैं वो आपको सेम टू सेम मिलेंगे। आपको ज़रूरत नहीं है दूसरा फंड ऐड करने की। आपके पास यदि already H D F C defence fund है तो आप उसमें ही निवेशित रहिए और अमाउंट बढ़ाना है तो आप उसमें ही बढ़ा सकते हैं। और अब लेते हैं आज आखिरी सवाल जो पूछा है प्रवीण लांबा ने। प्रवीण जी, आपने कुछ फंड्स में एसआईपी शुरू की हुई है, Quant small cap fund, Nippon India small cap fund, Parag Parikh flexi cap fund, Motilal Oswal mid cap fund और ICICI Prudential equal weight index fund. और आप कह रहे हैं कि सभी स्कीम्स में आप two thousand rupees per month की एसआईपी कर रहे हैं, यानी कि पाँच स्कीम्स में दस हज़ार रुपये की एसआईपी आपकी चल रही है। और आपको जानना यह है कि पंद्रह साल में कितना पैसा बन पाएगा, तो यदि मैं बारह परसेंट के सी ए जी आर पर कैलकुलेट करता हूं तो करीब फोर्टी एट लाख रुपीज़ इकट्ठा हो सकते हैं पंद्रह साल में। और मैं आपको एक राय मैं यहाँ रखूँगा मेरी कि यदि टेन परसेंट से आप स्टेप अप करें तो यही जो एस आई पी आपकी चल रही है, इससे करीब 83 लाख रुपीज़ इकट्ठा हो सकते हैं 15 इयर्स में। तो एक बात तो यहाँ पर तय है कि यदि आप स्टेप अप करेंगे तो पैसा ज़्यादा बनेगा, ये आपको ज़रूर करना चाहिए और साथ ही समय समय पर आप टॉपअप भी करते रहें। जहाँ तक फंड्स का सवाल है, सभी schemes अच्छी हैं और बस एक बात यहाँ पर मैंने नोट की कि आपने स्मॉल कैप में ज़्यादा इन्वेस्ट किया हुआ है लार्ज कैप और मिड कैप के मुकाबले। चार हज़ार रुपये आपके जा रहे हैं स्मॉल कैप में। तो बस यह है कि समय के साथ में थोड़ा सा आप मिड कैप में अमाउंट को बढ़ाएँ, क्योंकि लार्ज कैप में आपका 2000 है, बट साथ में पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड है, उसके ज़रिए भी जो निवेश हो रहा है वो मेजरली लार्ज कैप में हो रहा है। तो ऐसा कह सकते हैं कि चार हज़ार रुपये करीब करीब आपके लार्ज कैप में है। मिड कैप में कम है, मिड कैप में थोड़ा सा आपको अमाउंट बढ़ाना चाहिए, बाकी सब ठीक है। So all the best to you. आज के लिए बस इतना ही। मैंने आज कुछ प्रश्नों के उत्तर दिए और मुझे उम्मीद है ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। आ, इसी तरह से आपके जो भी सवाल और सुझाव हों आप कमेंट बॉक्स में पोस्ट कर सकते हैं। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त, अगले एपिसोड में फिर किसी इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ या फिर आपके सवालों के जवाब के साथ आपसे मुलाकात होगी। Thank you, जय हिंद। Mutual Fund निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है। योजना से संबंधित सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें।